असलाम लेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आज मा को बनाना सिखा रही हूं चिकन चीज बोटी कबाब जो के बहुत ही लजीज बनते हैं और उसके लिए जो मेटेरियल यूज हो रहा है वो मैं आपको बताने लगी हूं चिकन लिया है मैंने बॉनलस और उसके मैंने अध्रकलसन का पेस्ट लेना है आपने वन स्पून वन टेबल स्पून हरी मिर्चों का पेस्ट लेना है आपने वन टेबल स्पून सिर्का लेना है आपने वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर वन टेबल स्पून नमक हसबजाई का मैंने हाफ टी स्पून लिया है काली मिर्च का पाउडर वन टेबल स्पून और जीरा पाउडर वन टेबल स्पून इन सब चीजों को अब हम मैरिनेट करने लगें जब से पहले चिकन में डाल रही हूं सिर का ताकि अच्छे से गल जाए तो इसको मिक्स कर लेना है अब एक आपने बॉल लेना है उसमें अपना दहिया अड़ कर दें और अध्रक लसन का पेस्ट इसमें अड़ कर दें मिक्स खड़ी मिर्चों का पेस्ट जो बनाया वा था वो भी अड़ कर दें अब इसमें अड़ कर रही हूं मैं लाल मिर्च का पाउडर यसलिए डाल रही हूं आकि जब हम जीज डालें तो यह स्पाइसी ही रही नमक काली मिर्चे और जीरा पाउडर इसको बखी ज़ना मिक्स कर रही है अब हम अपना चिकन इसमें आट कर रहे हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लें यह देखें चिकन मैरिनेट हो गया अब मैं इसको थर्टी मिनिट के लिए रख देने लगी हूं कवर करके अब मैं आपको सोस बनाना सिखा रही हूं जो सोस यूज हो रही है इस चिकन इका बॉटी मिन इसको लिए में चिडर और मजरीला दोनों चीज रहे हैं और वह चीज होगी पूरा वन कप ठीक है हाफ मजरीला का होगा और हाफ चिडर का होगा विद्ध का इसल़ा देना लए ना दोनों कली मिर्च का पडुडर लिये मैंने हाफ टी श्पून और यह मैंने लिया है मेंदा फी वन टेबल श्पून और लिया है दूद हाफ कप और ओर ऑयल टेबल स्पून होगे आπαि इमने एक पनले लिया कि तरहए बड़ा करती होसम, अब बैव गो करती है, एक लिए एक साहिं से कटूरा करें आप उपने कालिमिर्च का पॉपरण बहने हिए। खिदे के अबड़े जेए हमें और फ्लस एक सियक्ति हमोसमें आपको घण करें लिए। और जैसे ही इत्रा स्टिकी होजेगा आपने फ्लेम ओफ करेट देना है यह देखिए अब हमने स्टिक ले लिए उस पर ही चिकन को प्रोन है कि अच्छे तरीके से मसाला लगाएं यह देखिए ऐसे स्टिक्स त्यार करके आपने रखनी है और जो मसाला है वो अच्छी तरह से इसके उपर लगा देखिए आपने एक पैन या कड़ाही लेनी है और उसमें ऑईल लगा लेना है थोड़ा और अब हम अपनी स्टिक्स अंदर रखने लगएं इसको अच्छे तरीके से आपने पकने देना है और फिर साइड चेंज कर देनी है ठीक है इसी साइड चेंज कर देनी है और दुसी साइड से शुप होने देनी है रेमेंग स्टिक्स हमने अपर रख लियें अब इसको अपने लें स्टिक्स को अब हमने इसकी लास्ट कोटिंग करनी है इसके लिए मुझे चाहिए अब धनिया चीज जो बची वी थी वो और चिरी फ्लेक्स एंड लास्ट पर जो हमने सॉस बनाई लिए आफ यह देखें अब आपने एक पैनलन है उसमें इस जो और स्टिक्स थी यह सारी इसे सीदी निकाल निकाल कर रख दी लिए स्टिक्स से निकाल ले निया है अच्छे से अब हम इस पर चिल फेक्स डाल रहे हैं थोड़े थोड़े इसको जाइदा स्पाइसी पसंद गए इसको जाइदा आइट करें और अब ये लाश पर जो मने चीज रखी वी थी वह एड़ कर दें देखें हमें चीज भी उपर एड़ कर दिया और अब लाश पर जन्य आड़ करते हैं और फ्लेम लो पर ओन करके इसको कवर कर दें और जैसे ही चीज मेल्ट होने लगेगी हम फ्लेम आफ कर देंगे और इसे बाहे निकाल लेंगे चीज मेल्ट हो चुकी है अब हम इसे डिशाउट करते हैं यह देखें गाइस मैंने इसे डिशाउट कर लिया और हमारे चीजी चिकन तिका बोटी इस रेड़ी वाच यम्य और स्पैसी लग रही है आप यू लाइक है और मस्ट राइ चीजी चिकन तिका बोटी इस रेड़ी